Hi everyone, welcome to SpeechBubbles and today we are going to learn about error correction and five Hindi sentences through English. Hello दोस्तों, SpeechBubbles में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज हम अशुद्धि-संशोधन के बारे में पढ़ेंगे तथा पांच हिंदी वाक्यों की सहायता से इंग्लिश के पांच सेंटेंसेस सीखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। So our first incorrect sentences, हमारा हिंदी का जो पहला अशुद्ध वाक्य है वह है बुराई सुनते सुनते मेरा कान पक गया। तो यहाँ पे मेरा की जगह पे क्या होगा? मेरे। बुराई सुनते सुनते मेरे कान पक गए। शुद्ध वाक्य क्या होगा? बुराई सुनते सुनते मेरे कान पक गए। इंग्लिश में इसे कैसे कहेंगे? Hearing evil my ears got tired. Hearing evil और listening evil. Hearing evil my ears got tired. बुराई इविल सुनते सुनते, हियरिंग मेरे, माई कान, ईयर्स पक गए means got tired. Hearing evils my ears got tired. Next दूसरा अशुद्ध वाक्य है राम ने आप पर मुकदमा चलाया है। तो यहाँ पे इसका जो शुद्ध वाक्य होगा वह क्या होगा? राम ने आपके ऊपर मुकदमा चलाया है। आप पर की जगह पे क्या हो जाएगा? आपके ऊपर। राम ने आपके ऊपर मुकदमा चलाया है। इंग्लिश में इसे कैसे कहेंगे? Ram has prosecuted you. Ram has prosecuted you. Ram is Ram, आपके ऊपर मीन्स टू you, और मुकदमा चलाया है has prosecuted. Ram has prosecuted you. तीसरा जो हिंदी का अशुद्ध वाक्य है वह है दिल्ली से अनेक पत्र और पत्रिकाओं का प्रकाशन होता है। शुद्ध वाक्य क्या होगा? दिल्ली से अनेक पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन होते हैं। पत्र और पत्रिकाओं की जगह पे क्या हो जाएगा? पत्र पत्रिकाओं। दिल्ली से अनेक पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन होते हैं। इसे इंग्लिश में कैसे कहेंगे? Many newspapers and magazines are published from Delhi. Many newspapers and magazines are published from Delhi. Delhi, Delhi, many newspaper, अनेक पत, मेनी न्यूज़पेपर एंड मैगजीन्स, अनेक पत्र पत्रिकाओं प्रकाशन होते हैं। आर पब्लिश्ड है is are, प्रकाशन is published. Delhi से अनेक पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन होते हैं। Many newspapers and magazines are published from Delhi. जो नेक्स्ट अशुद्ध वाक्य है हिंदी का वह है यह कहानी जो है यह सुदर्शन ने लिखी है। इसकी जगह पे क्या हो जाएगा? जो है कट, शुद्ध वाक्य होगा, यह कहानी सुदर्शन की लिखी है। यह कहानी सुदर्शन की लिखी है। Means this story is written by Sudarshan. English में इसे कैसे कहेंगे? This story is written by Sudarshan. यह कहानी, this story, यह is this कहानी स्टोरी की लिखी है और यह सुदर, सुदर्शन के द्वारा लिखी है, तो is written लिखी है, is written by Sudarshan के द्वारा या सुदर्शन की लिखी बाय सुदर्शन। यह कहानी सुदर्शन की लिखी है। This story is written by Sudarshan. Next अशुद्ध वाक्य है, राम और श्याम बाहर खेल रहा है। तो राम और श्याम इन इनके लिए रहा की जगह पे रहे हो जाएगा। तो राम और श्याम बाहर खेल रहे हैं। इंग्लिश में इसे कैसे कहेंगे? Ram and Shyam are playing outside. Ram और श्याम, राम एंड श्याम और is and, बाहर आउटसाइड, खेल रहे हैं आर प्लेइंग, खेल रहे प्लेइंग है आर. राम और श्याम बाहर खेल रहे हैं। Ram and Shyam are playing outside. तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।